Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे JN1 वैरिएंट के बारे में। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कोविड-19 के नए sub variant JN one variant of interest के रूप में क्लासिफाई किया है, लेकिन कहा गया है कि इससे सार्वजनिक स्वास्थ्य को ज्यादा खतरा नहीं है। JN 1 को पहले इसके मूल वंश BA.2.86 के एक हिस्से के रूप में वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट के तौर पर वर्गीकृत किया गया था। इस पर विश्व स्वास्थ्य संगठन के मत की अगर बात करें तो WHO के अनुसार अब तक इस वेरिएंट के 7,300 से अधिक मामले रिपोर्ट किए जा चुके हैं। भारत में भी JN 1 वैरिएंट के कई मामले आ चुके हैं। WHO ने कहा है कि मौजूदा साक्ष्यों के आधार पर JN 1 से उत्पन्न अतिरिक्त वैश्विक सार्वजनिक स्वास्थ्य जोखिम को वर्तमान में कम माना गया है। WHO ने कहा है कि मौजूदा टीके JN 1 और कोविड-19 वायरस के अन्य सर्कुलेटिंग वेरिएंट से होने वाली गंभीर बीमारी और मृत्यु से रक्षा करते हैं। इससे पहले विश्व स्वास्थ्य संगठन ने सदस्य देशों से मजबूत निगरानी और सीक्वेंस शेयरिंग जारी रखने का आग्रह करते हुए कहा था कि वायरस बदल रहा है और विकसित हो रहा है। भारत पर इसकी स्थिति की अगर बात करें, देश भर में 2020 से कोरोना के केस 4 करोड़ 50 लाख के ऊपर पहुंच गए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार पिछले 24 घंटे में सात सौ बावन नए मामले दर्ज किए गए हैं। हेल्थ मिनिस्ट्री के अनुसार राज्यों में केरल में सबसे ज्यादा 565 केस मिले हैं। एक्टिव केस के मामले में केरल के बाद कर्नाटक 70 केसेस के साथ दूसरे नंबर पर है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार पिछले एक महीने में दुनिया भर में कोरोना के मामलों में बावन प्रतिशत का इजाफा हुआ है। 19 नवंबर से 17 दिसंबर के बीच 8,50,000 केस रिपोर्ट हुए हैं। हालांकि इस एक महीने के दौरान डेथ रेट 8% घटा है। वर्तमान समय में लगभग 41 देशों में फैला है जे वन वेरिएंट। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार कोरोना का नया जे वन वेरिएंट अब तक 41 देशों में फैल चुका है। France, America, Britain, Singapore, Canada और स्वीडन में जे एन वन के मामले सबसे ज्यादा हैं। भारत में 22 दिसंबर तक नए वेरिएंट के 23 मामले मिले हैं। आधिकारिक सूत्रों के अनुसार सभी केसेस हल्के लक्षण के हैं। WHO ने जे एन वन को वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट में शामिल किया है। WHO ने बताया है कि अभी तक का विश्लेषण कहता है कि मौजूदा वैक्सीन जे एन वन वेरिएंट पर पूरी तरह से कारगर है। इससे लोगों को ज्यादा खतरा नहीं है। हालांकि WHO ने सावधानी के तौर पर एडवाइजरी जारी की है। इसमें लोगों को भीड़ वाले, बंद या दूषित हवा वाले इलाकों में मास्क पहनने की सलाह दी गई है। साथ ही आवश्यक दूरी बनाने को भी कहा गया है।
इस पर केंद्र सरकार का निर्देश है कि सभी जिले टेस्ट करें। केंद्र सरकार ने नए वेरिएंट को लेकर 18 दिसंबर को सभी राज्यों के लिए एडवाइजरी जारी की। इसमें सभी राज्यों को ज्यादा से ज्यादा Covid टेस्ट करने को कहा गया है। केंद्र ने पॉजिटिव सैंपल जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए लैब भेजने का निर्देश भी दिया है। केरल में कोविड-19 का मामला बढ़ने के कारण वहां भी एडवाइजरी जारी की गई है। यहां 60 वर्ष और उससे अधिक उम्र के सभी बुजुर्गों, किडनी, हृदय, लीवर जैसी बीमारियों से पीड़ित लोगों, गर्भवती महिलाओं, स्तनपान कराने वाली माओं को बाहर जाने पर अनिवार्य रूप से मास्क पहनने की सलाह दी गई है। केंद्र के निर्देशों के अनुसार अभी ज्यादा घबराने या तुरंत प्रतिबंध लगाकर सीमा पर निगरानी बढ़ाने की जरूरत नहीं है। हालांकि केरल और तमिलनाडु से लगे सभी सीमावर्ती जिलों को सतर्कता बरतनी चाहिए। क्रिसमस और नए साल के जश्न के दौरान लोगों को खास तौर पर सावधानी बरतने के निर्देश दिए गए हैं। अब हम बात करेंगे कि भारत में कहां से आया J N one variant. Indian Council of Medical Research के अनुसार 8 दिसंबर को केरल के तिरुवनंतपुरम में सबसे पहला JN.1 वेरिएंट सामने आया था। वहां पर 79 इयर्स की एक महिला की रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी। महिला में इन्फ्लुएंजा जैसी बीमारी के लक्षण थे, हालांकि बाद में वह ठीक हो गई। Covid के सब-वैरिएंट JN.1 की पहचान पहली बार यूरोपियन देश लग्जमबर्ग में हुई है। यहां से यह तमाम देशों में फैलना शुरू हुआ है। यह सब variant Pirola variant B A point two point eight six से जुड़ा हुआ है। इसे इंसानी शरीर की इम्यूनिटी के खिलाफ खतरनाक बताया जा रहा है। यही वजह है कि नए वेरिएंट को लेकर अलर्ट जारी किए गए हैं। US Centre for Disease Control and Prevention ने कहा है कि 8 दिसंबर तक अमेरिका में सब-वैरिएंट JN.1 अनुमानित 15% से 29% Covid केस के लिए जिम्मेदार है। सितंबर में पहली बार JN.1 का मरीज सामने आया था। इसके साथ ही आज का ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.